शहर कोतवाली थाना पुलिस ने चाकू के साथ एक व्यक्टी को गिरफतार किया है पुलिस ने उसके कबजे से चाकू बरामत किया है कोतवाली थाने में सहायक उपने रिखशक रगुवीर सिंग ने बताया कि दीवान जी के बात की पास हनुवान बगी जी के पास एक यूवक्ट हाथ में चाकू लेकर खड़ा हुआ है और लोगों को धमका रहा है इस सूचना पर ततकाल मौके के लिए रवाना हुए जहां यूवक्ट को पकड़ा गया और उससे पूछताच की गई तो उसने अपना नाम पवन कुमार वालमी की निवासी दीवान जी का बाप का बताया जिसको मौके से गिरफतार कर उसके कबजे से चाकू बरामत किया है अमला ये है कल आनी सामको में इवनिंग गस्त में था तो गस्त के दोरान करीब आट विजे मुक्बिर की सुचना मिलेगी अनुमान बकिच्ची है दिवान जी के पास में इसके आसपास एक वेक्ती है जिसकी उमर कर भी 25-26 साल है वो चाकू बहराता हुआ भूम रहा है और जिस से जनता वहां काफी बेड़ बाड लगी है शूचना पर मोके पर पहुचा है तो वो शक्स भागने लागा जिसको पुलिस ने पकड़ा पकड़ कर उसका नाम पता पुचाता है उसका नाम पहुण कुमार पोत्र सिरी बलुराम जाती बाल में की उमर्च भी साल निवासी दिवान जी का भागन वरका होना पाए गया इसके कबड़ में मिलिचाको को मुझे पजब किया रहा है ग्रफ्तार कर सालने का है अनुसंदान जारी है